दोस्तों आपने पढ़ तो लिया ही, blogging प्यार है Crush नहीं। अब इसी चीज़ के ऊपर हमारी ये पूरी वीडियो होने वाली है और आपसे वादा करता हूँ ये वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होगी और जिस इंसान ने भी इस वीडियो को पूरा देख लिया ना, उसको blogging बिल्कुल ऐसे क्लियर हो जाएगी जैसे कि एक होता है ना, हम शीशे के सामने खड़े होते हैं और खुद को देखते हैं, जैसे हमें साफ साफ खुद नज़र आता है ना, ऐसे ही इस वीडियो को देखने के बाद आपको ये लगेगा कि भाई blogging बहुत ही ज़्यादा आसान है और blogging में सक्सेस हासिल की जा सकती है। इस वीडियो का एक एक पार्ट इंपॉर्टेंट है, स्टार्टिंग इंपॉर्टेंट है, बीच का पार्ट इंपॉर्टेंट है और जो लास्ट में बताऊंगा वो तो हद से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जितने भी लोग इस वीडियो को स्किप करेंगे तो भूल जाना आप एक blogger बनोगे। तो जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में आपको दिखाया कि blogging प्यार है Crush नहीं, इस चीज़ को अच्छे से समझते हैं आखिर क्यों बहुत सारे छपरी यूट्यूबर बोलते हैं कि blogging आसान नहीं है। अब मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे बताता हूँ। सपोज करो आप किसी लड़की को प्यार करते हो लेकिन आप उससे डायरेक्टली बात नहीं कर पा रहे, या फिर आप चलो ठीक है किसी को प्यार नहीं करते हो, अपने किसी दोस्त ने, आपके किसी दोस्त ने आपको किसी लड़की से मिलवाया
हाँ। ए हे, रहा नहीं जाता।
और आपको उससे प्यार हो गया। अब बात क्या हुई यहाँ पे, उसको भी आपसे प्यार हो गया, आप दोनों की फ्रेंडशिप स्टार्ट हुई, आपका जो लव है वो स्टार्ट हो गया, लेकिन दिक्कत कहाँ पे आई, उसके घर वाले नहीं माने, बहुत सारी प्रॉब्लम्स आई। तो आप ऐसे में क्या करोगे? अगर रियल लव होगा तो आप उस चीज़ के लिए खड़े रहोगे, उस चीज़ के लिए पूरा प्रयास करोगे कि हाँ भाई आपकी शादी उससे हो जाए, है ना, यही करोगे ना। या फिर आप अपने उस दोस्त के पास जाओगे और उसको कहोगे भाई तूने मिलवाया था, तेरी हेडेक है, तू ही शादी करवा। यही चीज़ हम blogging में करते हैं। हम किसी की वीडियो देखते हैं ना तो हमें मिलती है blogging कि भाई blogging से पैसा कमाया जा सकता है, मतलब हमारे लिए वो वीडियो एक दोस्त का काम करती है, उसने हमें blogging से मिलवाया, है ना। हम फिर क्या करते हैं, blogging को करना स्टार्ट करते हैं। तो हम यहाँ पे क्या सोच लेते हैं कि भाई हाँ उसने मिलवाया था, हमने उसकी वीडियो देखी थी तो उसी की टेंशन है सारी, वही हमारी नैया पार लगवाएगा। ऐसा नहीं होता। जैसे आपको उस लड़की से प्यार करते हो तो सारी प्रॉब्लम्स को खुद झेलना पड़ेगा, आपको उसके लिए खड़ा रहना पड़ेगा। अगर सच्चा प्यार है तो आप उसको हासिल कर लोगे, तो आप उससे शादी कर लोगे, उनके घर वालों को मनाओगे, अपने घर वालों को मनाओगे, अपने पैरों पर खड़े होगे, अच्छा पैसा कमाओगे तो आपकी उससे शादी होगी। सेम चीज़ blogging में होती है। अगर blogging आपका सच्चा प्यार है ना तो भाई सामने वाले की टेंशन नहीं है, आपको खुद रिसर्च और खुद मेहनत करनी पड़ेगी। लेकिन हाँ, अगर हम बात करें आप किसी लड़की से मिले, जस्ट आपका Crush था, शादी नहीं भी हुई तो भी आप भूल जाओगे, क्यों, सिर्फ Crush था। ऐसे ही blogging होती है बहुत सारे लोगों के लिए, जस्ट किसी के कहने पे हम मिले blogging से, हमने करना स्टार्ट किया, लेकिन जहाँ दिक्कतें आई हम छोड़ के भाग जाते हैं कि छोड़ो कोई बात नहीं, तो वहाँ पे वो Crush होता है, हमारा प्यार नहीं होता। आप इस चीज़ से सिर्फ एक चीज़ समझ लो कि अगर कोई किसी को सच्चा प्यार करता है और उसके लिए, उसे पाने के लिए वो दुनिया की हर चीज़ करने को तैयार हो जाता है, अगर आप सेम चीज़ blogging के लिए कर सकते हो, blogging में जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं उसके लिए कर सकते हो, तो आप blogging में सफल हो सकते हो। ये सिंपल सी एक चीज़ है जो आपके दिमाग में आ गई होगी। ऐसा एग्जाम्पल मैंने आपको दिया है ना कि आप इसको भूले नहीं भूलोगे। अब अब नॉर्मल सी चीज़ है, लोग क्या करते हैं, blogging करना स्टार्ट करते हैं, उनको लगता है भाई बहुत आसान है, आसान तब बनेगी जब आप उसमें एफर्ट्स डालोगे, आप रिसर्च करोगे, आप उसके लिए जी जान लगा दोगे, वो तब आसान बनेगी। ये था हमारा इस वीडियो का पहला पार्ट, जिससे आपको ये समझना है कि अगर blogging को सच में सक्सेसफुल बनाना है तो हमें दिल लगाकर मेहनत करनी पड़ेगी। इतना समझ आया? वो Crush की तरह नहीं चलेगा, ठीक है हमें पसंद है, मिली तो ठीक, नहीं तो कोई और देखेंगे। वो बहुत सारे लोग करते हैं, 90% लोग यही करते हैं, यहाँ से काम बना ठीक, कोई दिक्कत आई तो कोई और मेथड अपना लेते हैं, सेम चीज़ लोग करते हैं। तो ये काम नहीं करना। अगर blogging से वाकई में पैसा कमाना है तो एक सच्चे प्यार की तरह blogging के पीछे पड़ना पड़ेगा। अब आते हैं इस वीडियो के दूसरे स्टेप पे, जो one of the most important step है। इसके लिए मैं आपको लैपटॉप की स्क्रीन पर लेकर चलता हूँ और आपको यहाँ पे एक बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ यहाँ पे समझाऊंगा। यहाँ पे मैंने एक ब्लॉग खोला हुआ है जिसका नाम है हरियाणा जॉब्स डॉट इन। अब सबसे पहले हम इस ब्लॉग पे जाते हैं और इस ब्लॉग पे देखते हैं कि ये जो ब्लॉग है, मैंने देखा था 4 साल पुराना कुछ ब्लॉग है, और यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा इसका साइट मैप। इसके अगर कोई भी साइट मैप आप खोलते हो जो पोस्ट का है, एक साइट मैप पे इसके 200 पोस्ट हैं, ठीक है। और यहाँ पे कितने साइट मैप हैं आप गिन सकते हो जो पोस्ट के हैं, 1 2 3 4 5 6, यानी टोटल 4 साल में 1200 पोस्ट ये बंदा डाल चुका है, है ना। यानी हर साल की लगाओ कम से कम हर साल की यहाँ पे 300 पोस्ट, यानी पर डे की 1 भी लगा लो तो यहाँ पे 1200 पोस्ट डल चुकी है, ठीक है। इतनी क्लियर है बात। अब यहाँ पे एक चीज़ देखना जो सबसे इंपॉर्टेंट है इस वीडियो में, अगर आप इस ब्लॉग को देखोगे तो यहाँ पे मैं इसके चार्ट पे आ जाता हूँ, मैंने ऑल टाइम कर लिया। जब से ये ब्लॉग बना था तो हम लगा के चलते हैं, सपोज करो ये मई 2020 में ब्लॉग बना था, ठीक है। इसमें ट्रैफिक कितना था, 0। उसके बाद जून 2020 में कितना आया, 32। फिर उसके बाद नेक्स्ट मंथ में आया एक सौ बासठ, फिर उसके बाद आया 237। आप देखो यहाँ पे इसको बनाए हुए मई से लेके मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ठीक है। कितना टाइम बीत गया यहाँ पे, 11 महीने बीत गए अप्रोक्सीमेटली, यहाँ पे लगाओगे आप 8 महीने बीत गए। और 8 महीनों में ये कहाँ तक पहुंचा, सिर्फ और सिर्फ ट्रैफिक कितना रहा, 2008 का महीने का ट्रैफिक, मतलब ना के बराबर पैसा आता होगा, ठीक है। उसके बाद इसने कैरी रखा, उसके बाद देखो कितने टाइम, ठीक है, इसने मेहनत करी तब जाके इसके ब्लॉग पे मार्च 2021 में, यानी नियर अबाउट एक साल बाद पाँच छः हज़ार का ट्रैफिक आने लगा। फिर इसने मेहनत करी और मेहनत करी, ऐसे करते करते दिसंबर 2021 में, यानी पूरे डेढ़ दो साल बाद इसके ब्लॉग पे 1,61,000 महीने का ट्रैफिक आने लगा। फिर और मेहनत करी गई, ग्रो हुआ, कम हुआ, लेकिन पीक पे भी गया। और अब देखोगे आप ट्रैफिक नियर अबाउट 4,32,000 महीने का ट्रैफिक चल रहा है और ओवरऑल इसका जो ट्रैफिक है 1 मिलियन के आसपास है। इससे क्या सीखने को मिलता है कि जो स्टार्टिंग का एक डेढ़ साल होता है ना, उसमें मेहनत करनी पड़ती है, कंसिस्टेंट रहना पड़ता है। वीडियो के लास्ट में 5 रूल्स बताऊंगा, वो फॉलो करना, आप किसी भी ब्लॉग को ग्रो कर लोगे, लेकिन वीडियो स्किप मत करना। तो यहां से हमने क्या सीखा, आप कोई भी ब्लॉग है उसकी हिस्ट्री उठा के देख लो, एकदम से कोई भी वायरल नहीं होता है, एकदम से किसी भी ब्लॉग पे इतना ट्रैफिक नहीं आता, टाइम लगता है, इनिशियल टाइम, वो डिपेंड करता है कि कितनी मेहनत आप कर रहे हो, कितने आर्टिकल्स आप लिख रहे हो, कैसे टॉपिक पे लिख रहे हो, तो वो चीज़ डिपेंड करती है। लेकिन स्टार्टिंग का फेस यही रहता है।
अब ये तो हो गई इस ब्लॉग की बात। इसके बाद मैं एक और ब्लॉग पे आता हूँ जिसका नाम है I N D G O V T dot in. अब इस ब्लॉग की हिस्ट्री देखकर आप हिल जाओगे, ठीक है। इस ब्लॉग पे मिलियंस में ट्रैफिक आता है। सबसे पहले मैं आपको ये दिखाता हूँ, ये ब्लॉग भी काफ़ी पुराना है। इसके लिए हम आ जाते हैं यहाँ पे। आप देखोगे इस ब्लॉग को स्टार्ट किया गया है, मैं यहाँ पे बता देता हूँ, यही अप्रोक्सीमेटली हम देखेंगे जून 2013 में इसको स्टार्ट किया गया और देखोगे जुलाई 2013 में 12 ट्रैफिक, उसके बाद चलती रही भाई, दिसंबर आ गया, नियर अबाउट 6 महीने हो गए, महीने का हज़ार पंद्रह सौ दो हज़ार का ट्रैफिक आता रहा। उसके बाद देखो बीच में ट्रैफिक बढ़ा, दस हज़ार गया, लेकिन फिर कम हो गया, फिर दस हज़ार गया, फिर कम हो गया, ठीक है। ऐसे करते करते 2012 से यहाँ पे आप देखोगे, यहाँ पे 2000 अगर हम बात करें 15 में जाके इसके पास अच्छा ट्रैफिक आने लगा। अब यहाँ पे देखना, जुलाई से हम देखेंगे मई 2015 में ट्रैफिक है 4934 महीने का, ठीक है। उसके बाद सीधा मई के बाद जून में ट्रैफिक कितना आया, मिलियन में ट्रैफिक पहुंच गया, यानी एक महीने में स्पाइक आ गया। मेहनत रंग लाती है ना, ठीक है। एक महीने में ये स्काइप आया। अब ये तो आप देख लोगे, लेकिन ये जो 2012 से बंदा मेहनत कर रहा है ये देखोगे, मतलब 3 साल बाद इसको उतना ट्रैफिक मिला। पेशेंस देख रहे हो बंदे की, 3 साल बाद इतना ट्रैफिक मिला। स्टार्ट देख लो कहां पे किया था, ये चीज आपको देखनी है। स्टार्ट किया था जून 2013 में और ट्रैफिक अच्छे लेवल का कम मिलने लगा जिससे पैसा कमाया जा सकता है, वो इसको मिला जून 2015 में, यानी नियर अबाउट 3 साल बाद इसको वो ट्रैफिक मिला जब ये blogging से पैसा कमाना इसने स्टार्ट किया होगा। उसके बाद आप देखोगे इसका ट्रैफिक मिलियन में रहा, थोड़ा कम भी हुआ, यहाँ पे मिलियंस में इसका ट्रैफिक चल रहा है, ठीक है। अभी फिलहाल के टाइम पे कम है, ठीक है, लेकिन मिलियन के आसपास ही है। तो यहाँ पे अब इसका ट्रैफिक अच्छा खासा चल रहा है, लेकिन स्टार्टिंग के 3 साल लगाए ना। अब इससे भी इंटरेस्टिंग चीज़ जो आपको हिला के रख देगी, गारंटी से बोलता हूँ, और यही एक blogger को successfull blogger बनाती है। यहाँ पे मैं एक पहले कैलकुलेटर खोल लेता हूँ। आप कहोगे एक अर्निंग दिखाओगे, अर्निंग नहीं दिखाऊंगा आपको, वो चीज़ दिखाऊंगा जिसे देखने के बाद आपकी नींदें उड़ जाएंगी। यहाँ पे इस बंदे ने यहाँ पे देखो पोस्ट डाली हुई है, ठीक है। यहाँ पे देखो जो रीसेंट पोस्ट होती हैं इन्होंने यहाँ पे लगाई हुई है। अगर मैं यहाँ पे दिखाऊं, यहाँ पे जो रीसेंट पोस्ट है ये 4 पोस्ट शो होती हैं। जैसे मैं कोई भी पेज खोलता हूँ इनका, तो यहाँ पे आप देखोगे सिर्फ 4 पोस्ट शो होंगी, है ना। यानी यहाँ पे आपको क्या करना है, सिर्फ 4 पोस्ट शो हो रही हैं। अब इससे हमें क्या देखना है, टोटल कितनी है, 3186 पेजेस हैं, ठीक है, 3186 पेजेस हैं और एक पेज पे ये लेटेस्ट 4 पोस्ट दिखा रहा है, ठीक है। एक पेज पे 4 पोस्ट दिखा रहा है। आप कोई भी पेज खोल लो, यहाँ पे 4 पोस्ट दिखेंगी, 1 2 3 4। मैं पांचवा पेज खोलता हूँ, यहाँ पे भी 4 पोस्ट दिखेंगी। यानी टोटल इतने पेजेस पे कितनी पोस्ट हुई, टोटल आप देखोगे 12,744 पोस्ट ये बंदा अपने ब्लॉग पे डाल चुका है। 2012 में ब्लॉग बनाया, नियर अबाउट 14 साल होने को हैं, 14 साल में 12,000 से ज़्यादा पोस्ट डाल चुका है। और अगर हम इसको डिवाइड करते हैं 14 से, पर ईयर की जो पोस्ट निकल के आती हैं वो आती हैं 910 पोस्ट पर ईयर, मायने रखता है। यानी एक साल में कितने दिन होते हैं, तीन तो एक दिन की दो से तीन पोस्ट ये बंदा लिखता है। देख रहे हो डेडिकेशन। और स्टार्टिंग में जो चीज़ मैंने आपको दिखाई थी ना कि स्टार्टिंग के तीन साल ना के बराबर पैसा कमाया, उसके बाद इतना पैसा कमा लिया होगा ना जितना आप सोच भी नहीं सकते हो। इसे बोला जाता है blogging. blogging ये चीज़ नहीं होती हम आए किसी की वीडियो देख के डोमेन होस्टिंग खरीद ली। और मैंने भी बोला है कि भाई अगर आपको ब्लॉग बनाना है आप डोमेन होस्टिंग खरीदो, उसके बाद ये करो। लेकिन मैं ये भी बोलता हूँ तीन से छः महीने आपको एफर्ट्स करने पड़ेंगे। मैंने स्टार्टिंग में बोला था ना प्यार और Crush, blogging प्यार है Crush नहीं है। अगर आप Crush लेके चलोगे आप blogging में सफल नहीं हो पाओगे। ये हमारा सेकंड पार्ट था जिसमें मैंने आपको स्ट्रगल दिखाया। कोई भी बड़े से बड़ा ब्लॉग उठा के देख लो, स्टार्टिंग के जो इनिशियल डेज होंगे ना वहाँ पे आपको आप ही की तरह का ट्रैफिक मिलेगा, लेकिन फ़र्क इतना मिलेगा ये लोग उस टाइम पे भी कंसिस्टेंट काम कर रहे होते हैं, आप लोग नहीं करते हो। आप लोग सिर्फ रिजल्ट्स को देखते हो ना ट्रैफिक आ रहा है ना अप्रूवल मिल रहा है, हटाओ, ये काम नहीं करना है। ये सेकेंड पार्ट था। अब बारी आती है हमारे तीसरे पार्ट की। तीसरे पार्ट को बिल्कुल भी स्किप मत करना। और जिन लोगों ने इससे पहले स्किप किया होगा ना वो Crush वाले लोग हैं, उनको फ़र्क नहीं पड़ता कि भाई उनकी गर्लफ्रेंड की शादी उनसे हो किसी और से हो। लेकिन जो लोग blogging को प्यार करते हैं ना, दिल से सच्चा प्यार करते हैं, वो पूरी वीडियो को देखेंगे। तो यहाँ पर मैं आ जाता हूँ और यहाँ पर मैंने पांच रूल्स लिखे हैं, गोल्डन रूल्स, जो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहला है ब्लॉग निच। आपको डिसाइड करना है। मैंने आपको दो ब्लॉग दिखाए, दोनों के दोनों जॉब्स पे, एक हरियाणा जॉब्स पे है, एक इंडियन गवर्नमेंट जॉब्स पे है। आप बहुत सारे ब्लॉग उठा के देख लो जो सक्सेसफुल हैं, वो आपको एक ही निच के ऊपर मिलेंगे। लेकिन अगर कुछ ऐसे ब्लॉग्स होते हैं जो मल्टी निचेस पे हैं, न्यूज़ के हैं, वहाँ पे एक बंदा काम नहीं करता, वहाँ पे मल्टीपल लोग काम करते हैं, लोगों ने टीम हायर करी होती है। तो अगर आप देखो मल्टीपल निचेस पे काम करना चाहते हो तो भाई वहाँ पे आपको दो चार पाँच दस लोग रखने पड़ेंगे, या अपने दोस्तों के साथ मिलके कर लो। तो वहां पे आपको एक एक कैटेगरी पे दिन के एक एक दो दो आर्टिकल डालने पड़ेंगे और अकेले इंसान के लिए पॉसिबल नहीं है। तो सबसे पहली चीज, एक ही निच पे अड़े रहना है, उसी निच पे सालों मेहनत करनी है। उसके बाद दूसरी चीज आती है ब्लॉग डिजाइन। ठीक है, अब क्या करना है, हमने ब्लॉग का हमने सोच लिया कि हम इस टॉपिक पे काम करेंगे। अब जो टॉपिक होगा ना वो आपके इंटरेस्ट के हिसाब से होना चाहिए। ऐसा ना हो कि आपके इंटरेस्ट के हिसाब से नहीं है तो आप उसको नहीं कर पाओगे। आपको एग्जाम्पल से रिलेट करता हूँ जो हमने लिया था, blogging प्यार है। अगर सपोज करो आपके घर वाले ज़बरदस्ती आप प्यार किसी और को करते हो और आपकी शादी किसी और से करवा रहे हैं, तो आप खुश नहीं रह पाओगे ज़िंदगी भर। सेम चीज़ blogging में होती है। आपको सपोज पसंद है यूट्यूब, आपको अंदर से पसंद है कि भाई मैं एक यूट्यूबर बनूं और ज़बरदस्ती blogging में घुस रहे हो तो आप सक्सेसफुल नहीं हो पाओगे। ये बिल्कुल अनसक्सेसफुल शादी होगी आपकी blogging के साथ। तो अपने इंटरेस्ट को ज़रूर देखना है कि मुझे किस टॉपिक में इंटरेस्ट है, मैं उसी पे blogging करूं। दूसरी चीज़ आती है ब्लॉग डिज़ाइन। जब डिसाइड हो जाता है उसके बाद अपने ब्लॉग को खूबसूरत बनाना है। एक कोई भी थीम चूज़ करो, मैं प्रेफर करता हूँ जनरेट प्रेस बिकॉज लाइट है, बहुत ज़्यादा लाइट है। मैं लुक्स वगैरह इतनी नहीं देखता, सिंपल लुक है लेकिन लाइट है, फास्ट खुलती है तो बहुत बेस्ट है। इसके अलावा और भी बहुत सारी थीम्स हैं, चॉइस अपनी है कौन सी आप चूज़ करते हो। तो आपको एक बार अपने ब्लॉग को सजा लेना है। तीसरी चीज़ आती है कंसिस्टेंट ब्लॉग राइटिंग। ठीक है, ध्यान से देखना, consistent blog writing on एवरग्रीन प्लस ट्रेंडिंग कीवर्ड्स। समझ आया कि कंसिस्टेंट का मतलब समझो पहले कि हमें blogging ऐसे नहीं करनी है कि हमने आज करी कल छोड़ दी। अगर आप ये बिहेवियर रखोगे तो भाई आप blogging में सफल नहीं हो पाओगे। बिल्कुल ऐसे ही कि आपकी गर्लफ्रेंड है, आप सच्चा प्यार करते हो, आज आप बोलते हो आई लव यू, कल बोलते हो कि ब्रेकअप, फिर आप बोलते हो आई लव यू, फिर बोलते हो ब्रेकअप। एक दिन वो आपको बोल देगी भाई तू जा, हाथ जोड़े मैंने तेरे। ऐसे ही blogging के साथ है, अगर करनी है कंसिस्टेंट करना। और करनी कैसे है, आप जो भी आपका टॉपिक है, जो भी आपने सेलेक्ट किया निच, उससे रिलेटेड आपको एवरग्रीन कंटेंट पे भी लिखना है। मतलब कि फॉर एग्जाम्पल मैं देता हूँ, जैसे कि एक छोटा सा एग्जाम्पल है, अगर मेरा निच है ऑनलाइन अर्निंग का, तो मैंने उसमें बताया ऑनलाइन पैसा कमाने के 10 ज़बरदस्त तरीके। तो मैंने उसमें यूट्यूब, blogging, एफिलिएट मार्केटिंग, सारे वो तरीके बताए जो आज से 10 साल बाद भी रहेंगे। ठीक है, ये तो हुआ एवरग्रीन। अब ट्रेंडिंग में क्या आएगा? ट्रेंडिंग में कुछ ऐसी ऐप्स आती हैं, जैसे कि एक ऐप्स आई थी, नाम नहीं लूँगा, मैंने भी वीडियो डाले थे, कोई प्रमोशन नहीं था। अब वो ऐप मैंने बोला था उसमें कि जब तक है पैसे कमा लो, कब चली जाएगी पता नहीं, मैंने बोला था। अब वो चली गई, जिन्होंने कमाए कमा लिए, बाकी चली गई। तो ये होते हैं ट्रेंडिंग, जो इस टाइम पे ट्रेंड में चल रहे हैं, आप उनको कवर कर सकते हो। जैसे कि आईपीएल आया, अगर आपका क्रिकेट निश है तो आईपीएल पे अभी हम डाल रहे हैं, आईपीएल चल रहा है, फिर वर्ल्ड कप आया, फिर वर्ल्ड कप पे डालें, तो ये क्या हुआ, ये हमारे ट्रेंडिंग हुए। और फिर उसके बाद कि सबसे ज़्यादा स्कोर किसके हैं, ठीक है, सबसे ज़्यादा विकेट्स कितने लिए, ये एवरग्रीन कंटेंट है, ठीक है, तो आप उस पर काम कर सकते हो। तो इन दोनों पे आपको काम करना है अपने ब्लॉग पे। उसके बाद है ट्रैफिक स्ट्रेटेजीज, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। पहली है ऑर्गेनिक, आप ऐसा कंटेंट लिखो, ऐसे कीवर्ड्स निकालो जिन पे लो अथॉरिटी वेबसाइट्स रैंक करती हैं, ऑन पेज seo ढंग से करो, इमेजेस में ऑल टैग का यूज़ करो, internal linking external links use करो, तो प्रॉपर एक अच्छा आर्टिकल लिखो, ऑर्गेनिक ट्रैफिक आएगा। दूसरा है डिस्कवर, डिस्कवर ऑन करने की कोशिश करो। उसके लिए आपको क्या करना है, ट्रेंडिंग कीवर्ड्स पे काम करना है, ट्रेंडिंग जो न्यूज़ चल रही है उन पे काम करना है, ठीक है, उससे आपका डिस्कवर जल्दी ऑन होगा। तीसरी चीज़ है सोशल मीडिया, आप सोशल मीडिया पे भी एक्टिव रहो, जैसे फेसबुक, इंस्टाग्राम, इन पे अपने ब्लॉग के नेम से पेजेस बना लो, छोटी छोटी वीडियोस बना के वहाँ पे जो भी आप पोस्ट डालते हो उससे रिलेटेड अपडेट दो, और उसमें आप रिकॉर्डिंग दिखाओ कि अगर आपको पूरा इसका न्यूज़ चाहिए तो आपको हमारे ब्लॉग पे जाना है, यहाँ पे आपको सर्च करना है, ये वाली पोस्ट आपके सामने आ जाएगी, वहाँ से ट्रैफिक रीडायरेक्ट कर सकते हो। उसके बाद आप पुश नोटिफिकेशंस, बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है, परमानेंटली आपको पैसे कमा के दे सकता है। आपको जस्ट क्या करना है, पुश नोटिफिकेशंस को एक बार इंस्टॉल करना है, बहुत सारी फ्री वाली हैं, पेड भी हैं, पहले फ्री वाली यूज़ करो, जब पैसा कमाने लग जाओ तो पेड वाली ले लो। अपना एक जगह ऑडियंस बेस बना लो, ठीक है, जो भी आपके पास ट्रैफिक डिस्कवर से आया, गूगल से आया, सोशल मीडिया से आया, वो आपका पुश नोटिफिकेशन को अगर सब्सक्राइब करेगा तो आपके पास एक डेटा इकट्ठा होता रहेगा कि सपोज करो 1000 लोग आपके ब्लॉग पे आए, उसमें से 500 ने पुश नोटिफिकेशन आपकी सब्सक्राइब कर ली। अब 500 लोग आपके पास हो गए, जब भी आप कोई न्यू पोस्ट डालोगे उनको नोटिफिकेशन भेजो, उन 500 में से 100-200 आपका वो जरूर पढ़ेंगे आर्टिकल, तो इंस्टेंट बूस्ट मिला आपकी पोस्ट को, उसकी वजह से डिस्कवर आपका जो वो पोस्ट है वो डिस्कवर में जाने के चांसेस बढ़ जाएंगे और डिस्कवर से लाखों का ट्रैफिक भी आ सकता है। तो ये एक सर्कल बन जाता है जो स्ट्रेटेजीज आप यूज करोगे, ठीक है, ये स्ट्रेटेजी यूज करो। और पांचवी और लास्ट चीज आती है try to improve your writing. Blogging में सबसे बेस्ट चीज क्या है, blogging में सबसे जो उमदा चीज़ मानी जाती है वो क्या माना जाता है? आपका कंटेंट, जिसके बेस पे आपकी blogging की नींव रखी गई है। ठीक है, blogging का मतलब ये नहीं है कि कुछ भी लिखते जाओ। blogging में सबसे मेन क्या है, लोग क्यों आपके ब्लॉग पे आएंगे, आपके आर्टिकल्स को पढ़ना। ठीक है, अगर सिंपल सी चीज़ है, कोई दुकान खुली, बहुत ही खूबसूरत शोरूम है, एसी लगे हैं और वहाँ पे आपको पानी भी मिलता है ठंडा, चाय भी मिलती है, कॉफ़ी भी मिलती है, और वो कपड़ों का शोरूम है। ठीक है, तो आप वहाँ पे जाते हो, सारी फैसिलिटीज़ आपको मिली, लेकिन जो आपने कपड़े खरीदे वो महंगे थे और चीप क्वालिटी के थे, आप दोबारा वहाँ पे नहीं जाओगे। ऐसे ही blogging होती है। ब्लॉग जितना मर्जी खूबसूरत हो, जितना मर्जी अच्छी टेम्पलेट हो, जितना मर्जी सब कुछ अच्छा हो, लेकिन वहाँ पे अगर आर्टिकल अच्छे नहीं लिखे गए होंगे, दोबारा वो बंदा लौट के नहीं आएगा, जिन्हें रिटर्निंग व्यूअर्स बोलते हैं। अगर आपके ब्लॉग पे रिटर्निंग व्यूअर्स आते हैं तो गूगल को भी एक मैसेज जाता है एल्गोरिदम को कि यहाँ पे रिटर्निंग व्यूअर्स आ रहे हैं, मतलब कंटेंट अच्छा है, प्लस साथ में लोग ज़्यादा देर तक रुकते हैं तो कंटेंट को पढ़ते हैं, बाउंस रेट भी कम होगा, तो गूगल आपकी ऑर्गेनिक रैंकिंग को भी इंक्रीज करेगा। ये पांच रूल हैं, अगर आप इनको सीरियसली फॉलो करोगे तो ही आप blogger बन सकते हो। और लास्ट में यही बोलूँगा जो शुरू में बोला था, अगर blogging प्यार है तो ही करना, अगर Crush है तो मत करना। सिंपल सी चीज़ है, इससे सिंपल भाषा में मैं आपको blogging का सार नहीं समझा सकता। और मैं एक चीज़ बोलता हूँ, जो लोग बोलते हैं ना blogging मुश्किल है, वो वो लोग बोलते हैं जिन्होंने blogging से आज तक पैसा नहीं कमाया, वो लोग बोलते हैं। मैं आपको सिंपल सी एक चीज़ बोलता हूँ, अगर मैं आपको बोलूँ कि आप पीएचपी में एक वेबसाइट बना दो, पीएचपी जो कि लैंग्वेज है उसमें एक वेबसाइट बना दो, तो आप नहीं बना पाओगे अगर आपको उसकी ए बी सी डी भी नहीं आती। और मैं पीएचपी का काम आपके सामने बहुत प्यार से करूं क्योंकि मैंने सीखा है, मैंने उसे टाइम दिया है, मैं बहुत ईजीली कर दूंगा। मैं कहूँगा यार बहुत आसान है, आप कहोगे नहीं यार मुझे तो पल्ले ही नहीं पड़ रहा क्या चल रहा है। क्यों? क्योंकि आपने उसे सीखा नहीं है। जब आप उसे सीख लोगे तो वो काम आसान हो जाएगा। तो दुनिया का कोई भी काम आपको आसान तब लगेगा जब आप उसे बारीकी से सीख लेते हो। और जो लोग ये बोलते हैं कि मुश्किल है, वो इसलिए बोलते हैं क्योंकि वो उसको प्यार नहीं करते, वो ज़बरदस्ती खींच रहे हैं। तो आपको अब खुद डिसाइड करना है कि blogging को पैसे कमाने के लिए ज़बरदस्ती कर रहा हूँ या फिर वाकई में मैं blogging के लिए बनाऊँ। और ये पता कैसे लगेगा, जब आप आर्टिकल लिखोगे, आपको लिखने में मज़ा आ रहा होगा, तो समझ जाना कि भाई ये मेरा ही फील्ड है, अब मुझे बस इसे सीखना है पांच रूल्स को अप्लाई करके। इस वीडियो में इतना ही। आपसे सिर्फ उम्मीद करूँगा इस वीडियो को लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा अपने blogger दोस्तों के साथ SHARE करना। बाकी मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अगर आपको blogging के, यूट्यूब के, ऑनलाइन अर्निंग के किसी भी टॉपिक पे आप चाहते हो आपका भाई वीडियो बनाए तो कमेंट कर देना, आपका भाई उस पर वीडियो बना देगा। तो चलिए मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मेहनत करते रहो, सीखते रहो, लाइफ में सक्सेस ज़रूर मिलेगी। बाय बाय, जय श्री राम।